हेलो Aspirants, सो आज के वीडियो में वर्ल्ड ज्योग्राफी का जो टॉपिक हम कवर करने जा रहे हैं वो है isopleths. सो isopleths क्या होते हैं और उसके डिफरेंट टाइप्स, वो सब हम आज की वीडियो में पढ़ेंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट है जल्दी से उठाएं अपना पेपर पेन एंड करें वीडियो के साथ में ही अपनी नोट्स मेकिंग स्टार्ट। देखिए isopleths क्या होते हैं। Lines drawn on map along which the value of particular phenomena is uniform. मान लीजिए आपका जैसे ये वर्ल्ड मैप है, ठीक है, यहाँ पे इस तरह से कुछ लाइंस जो है वो ड्रॉ की गई हैं। तो अब जैसे ये लाइन मान लीजिए ड्रॉ की गई है, तो इस लाइन में जितनी भी लोकेशंस आई, जैसे ये वाली लोकेशन है, ये वाली लोकेशन है, ये वाली लोकेशन है, जितनी भी लोकेशंस आएंगी उन सब पे कोई पर्टिकुलर फिनोमिना जो है वो यूनिफॉर्म होगा, सेम होगा। फिनोमिना आप समझते हैं, या गर्मी बहुत होगी, या ठंड बहुत होगी, या बारिश बहुत होगी, या स्नोफॉल बहुत होगा, या टेम्परेचर बहुत होगा, या सनलाइट बहुत पड़ती होगी, कोई भी एक चीज वेदर से रिलेटेड सेम होगी, वो होते हैं हमारे isopleths. ठीक है, सेकंड पॉइंट में इसको फिर से डिस्क्राइब किया है that a line और कर्व ऑफ इक्वल वैल्यूज, कोई भी लाइन या कर्व जिसपे इक्वल वैल्यू शो करता है। समझ रहे हैं कि मान लीजिए इस तरह से कोई लाइन खींची हुई है, यहाँ पे भी इक्वल से उतना ही प्रेशर है, यहाँ भी इतना प्रेशर है, यहाँ भी इतना प्रेशर है, तो ये बन गया हमारा आइसोप्लेथ। लेकिन अब देखिए किसी का इक्वल प्रेशर है, कहीं पे इक्वल टेम्परेचर है, कहीं पे इक्वल सनशाइन पड़ती है, कहीं पे इक्वल स्नोफॉल है, तो इस तरह से जो अलग अलग फिनोमिनाज होते हैं ना isopleths में, उनको अलग अलग नाम दिए गए हैं। ठीक है, इस चीज को हम बेटर अब यहाँ पे समझेंगे जब हम पढ़ेंगे isopleths एंड उनके रिएक्शंस। ठीक है, now let me just space. Okay, so अब देखिए जैसे हम बात कर रहे हैं कि इक्वल प्रेशर है, है ना, तो जब इक्वल प्रेशर होगा, कोई लाइन ड्रॉ की गई है, अगर वहां के हर एक लोकेशन पे इक्वल प्रेशर है, तो उस isopleth को कहते हैं Isobars. तो lines representing equal pressure are called isobars, याद रखना है। ठीक है, क्वेश्चन आता है आपका कि isohaline क्या रिप्रेजेंट करता है, सनशाइन, रेनफॉल, सैलिनिटी, थंडरस्टॉर्म, तो आपको पता होना चाहिए। सैलिनिटी ये आपको याद करने पड़ेंगे, वैसे याद भी नहीं, आप दो तीन बार पढ़ेंगे ना आपको खुद आइडिया लग जाएगा कैसे ये होंगे, है ना। इसमें दो तीन है ना जो मतलब भूल जाते हैं, मैं अपनी बात करूं तो मुझे भी भूल जाते हैं, बाकी ठीक से याद रह जाते हैं। पर ऐसा नहीं रटने की कोशिश नहीं करना कि आज बैठा हूं आज ही करूंगा, नहीं, एक बार पढ़िए, दो बार पढ़ लिए एक दिन में, दो तीन दिन बाद फिर से पढ़िए, क्योंकि जो याद करने वाली चीजें होती है ना इनको ऐसे ही करना है, इनके लिए बहुत टाइम नहीं देना एक बारी में। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं Isobars की। Isobars रिप्रेजेंट करते हैं वो लाइंस जो इक्वल प्रेशर शो करती हैं, है ना। Isobaths शो करती हैं वो लाइंस जो इक्वल डेप्थ इन सी, मतलब सी के अंदर वो सारे एरियाज जहां पे इक्वल डेप्थ है। ठीक है, isobronts, अब मुझे नहीं लगता इसमें समझाने वाली जरूरत है, बस याद करने वाली जरूरत है। आप तो आप इस चीज को ना एज it is note कर लें। ठीक है, isobronts क्या होते हैं, thunderstorm at the same time, same time में जहां पे थंडरस्टॉर्म्स आते हैं वो सारी लोकेशंस। isohaline क्या होता है, जहां पे सेम सैलिनिटी है, सेम लेवल है सैलिनिटी का। isohels सनशाइन, ठीक है, सूर्य की किरणें जहां पे सेम होती है। ठीक है, isohyets rainfall, isohypse elevation above sea level, समझते हैं एलिवेशन अबव सी लेवल।
कि जैसे ये मान लीजिए हमारा समुद्र, तो इसके ऊपर कितनी हाइट है, यहाँ पे ऐसी है, यहाँ पे ऐसी है, तो एल्टीट्यूड लैटिट्यूड बस वही चीज है, ये एल्टीट्यूड है ना। Isonif snow, isotherms temperature, अब थर्म्स है टेम्परेचर, निफ है फॉर स्नो, ऐसे करके आपको खुद ही पता चल जाएगा कैसे याद करना है। isoneph क्लाउडीनेस, कहाँ पे बादल ज्यादा रहते हैं। Isodapan equal transportation cost distance. Isocline slope, slope समझते हैं आप, ढलान इस तरह से, है ना। तो चलिए फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तब तो आपको बहुत ही ज्यादा अच्छे से पता है कि क्या करना है। जल्दी से कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को कीजिए प्रेस, सो that मैं जैसे कोई वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे। प्लस जो भी आपके फ्रेंड्स हैं जो भी गवर्नमेंट एग्जामिनेशंस के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं उनके साथ में मेरे चैनल का लिंक जरूर शेयर करें, so that in handwritten notes का उन्हें भी कुछ फायदा हो सके। तो चलिए फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। So that's it guys and see you soon.